नमस्कार, आप देख रहे हैं biztak, मैं हूँ रजत देवगन। आज भारतीय बाजार कांपने लग गए, ऊपरी स्तरों पर आई मुनाफा वसूली और लगातार चार ट्रेडिंग सेशन से जो चढ़ रहे थे आज तेजी पर लग गया ब्रेक। दरअसल हुआ यह कि शुरुआती संकेत एशिया बाजारों से कुछ उतने अच्छे थे नहीं और एसजीएक्स Nifty बता रहा था कि लगभग 70 पॉइंट्स के आसपास की गिरावट देखने को मिल सकती है। उतना कमजोर नहीं खुले, 39 पॉइंट्स के गैप डाउन के साथ Nifty खुलता हुआ नजर आया अठारह के लेवल पे, लेकिन 18,603 का हाई था। उसके बाद शुरुआती 15 मिनट में ही पिछले दो दिन के लोज को वॉयलेट कर दिया, यानी 18,570 के लेवल के नीचे चले गए और उसके बाद तो मंदी करने वालों को एक बहाना मिल गया, लगातार पिटते देखा और आज के दिन का लो लग गया अठारह लेटर हाफ में साढ़े बारह बजे के बाद थोड़ा सा पुल बैक देखने को मिला और अठारह के लेवल की क्लोजिंग है। निन्यानवे पॉइंट्स गिरकर क्लोज टू क्लोज Nifty बंद हुआ है, लेकिन कन्विंसिंग क्लोजिंग नहीं है। पिछले दो दिन के लोज को वॉयलेट करके आज क्लोजिंग दी है, तो तकनीकी रूप से कमजोर क्लोजिंग। Nifty बैंक 308 अंकों की गिरावट शो कर रहा था, 44,128 के लेवल पे बंद हुआ है, लेकिन एक बार 44,000 के लेवल के नीचे चला गया था। लेटर हाफ में थोड़ा सा पुल बैक देखने को मिला। सेंसेक्स 346 अंक कमजोरी के साथ हुआ है बंद। एडवांस डिक्लाइंस 20 शेयर्स Nifty के हरे निशान में, 29 शेयर्स लाल निशान में, एक बिना बदलाव के बंद हुआ, लेकिन जो चढ़ा वो था टेक महिंद्रा, सवा दो परसेंट के रिटर्न दे गया। भारती एयरटेल तो आज जो करिश्माई चाल दिखा रहा था, बस ये अंतिम 10 मिनट का जो खेल था, ऊपरी स्तरों पर तगड़ी मुनाफा वसूली आ गई, लेकिन दिन के दौरान बहुत जबरदस्त चाल थी। क्लोज टू क्लोज दो परसेंट के आसपास तेज हुआ। Kotak bank, SBI life, Sun Pharma पौने दो परसेंट के आसपास के रिटर्न डिलीवर करते हुए नजर आए। Nifty लूजर्स में ओएनजीसी को पाएंगे आप, एनर्जी स्टॉक्स में मुनाफा वसूली थी, ओएनजीसी सवा तीन परसेंट टूटा, रिलायंस इंडस्ट्रीज भी आज के सत्र में टूटा है। आज बाजार पर दबाव किसने डाला वैसे? रिलायंस इंडस्ट्रीज और एचडीएफसी ट्विंस ने, ये आज मूड खराब कर गए। इसके अलावा एक्सिस बैंक, एचडीएफसी दो परसेंट से पौने दो परसेंट के आसपास टूटते हुए नजर आए और रिलायंस इंडस्ट्रीज दो परसेंट ढेर हुआ है आज के सत्र में। एफएनओ गेनर्स में टॉरेंट फार्मा को पाएंगे, नतीजे बाजार को अच्छे लगे, सात परसेंट उछल गया ये शेयर। इसके अलावा डिक्सन शाओमी के साथ करार किया है, मैन्युफैक्चरिंग करेंगे मोबाइल की और एक्सपोर्ट्स करेंगे मोबाइल, उसके लिए शाओमी के साथ करार, पांच परसेंट ऊपर ले गया स्टॉक को। पीआई इंडस्ट्रीज, भारती एयरटेल और कोफोर्ज जैसे स्टॉक्स आज वायदा कारोबार पे बहुत एक्टिव थे। एफएनओ लूजर्स में वेदांता दो परसेंट नीचे बंद हुआ है ये स्टॉक, फॉक्सकॉन के साथ करार कर रखा था सेमीकंडक्टर्स चिप्स बनाने के लिए, लेकिन अब हो सकता है कि उसकी फंडिंग कहीं ना कहीं अटक जाए। सरकार इस फेवर में नहीं है, ऐसी बातें समझ में आ रही है कि सरकार इस फेवर में नहीं है कि फंडिंग दी जाए, और इसके चलते वेदांता आज थोड़ा कांपने लग गया, ढाई परसेंट के आसपास टूटा। ओएनजीसी दो ढाई परसेंट टूटा है। एक्सिस, एसबीआई और एलआईसी हाउसिंग जैसे स्टॉक्स दो परसेंट से ढाई परसेंट करेक्ट होकर हुए हैं बंद। फाइनेंशियल्स की आज मार्केट नहीं थी, आज फाइनेंशियल्स में मुनाफा वसूली देखने को मिल रही थी। इस मुनाफा वसूली को लीड कर रहा था एक्सिस बैंक, दो परसेंट हल्का हुआ। एचडीएफसी और एचडीएफसी बैंक की हालत थी टाइट, दोनों ही स्टॉक लगभग डेढ़ परसेंट से पौने दो परसेंट टूटे हैं। Shriram finance, Bajaj Finserv, Bajaj finance ऐसे स्टॉक्स भी हल्के हो गए, लेकिन फाइनेंशियल्स में कहीं खरीदारी भी थी। कोटक बैंक दरअसल वायदा कारोबार में और कैश मार्केट में प्राइस में बहुत डिफरेंस है, और आज कोटक बैंक कैश में देखोगे तो दो परसेंट ऊपर नजर आएगा। एसबीआई लाइफ दो परसेंट ऊपर, एचडीएफसी लाइफ सवा एक परसेंट चढ़ा है। Chola finance, SBI card, REC और पीएफसी जैसे स्टॉक्स आज एक्शन में आते हुए नजर आए।
इसके अलावा एनर्जी स्टॉक्स आज अदानी टोटल ये हल्का हो गया, लगभग पांच परसेंट, ओ एन जी सी तीन परसेंट टूटा है, एजेस केमिकल दो परसेंट ज्यादा टूटा, रिलायंस इंडस्ट्रीज दो परसेंट टूट गया, कैस्ट्रॉल, गेल, इन स्टॉक्स पे दबाव देखने को मिला, लेकिन इसी स्पेस में H P C L, B P C L, Gujarat gas जैसे स्टॉक चढ़ते हुए नजर आए। साथ ही साथ मेटल्स, यहां पर प्रॉफिट बुकिंग थी आज, वेदांता ढाई परसेंट कमजोर हुआ, Hindalco, JSPL, Tata steel, steel authority, Ratnamani, JSW steel, तमाम स्टॉक्स आज दबाव में थे। जो चढ़े उसमें था फार्मा, नंबर आया आज टॉरेंट फार्मा का, नतीजों का इंपैक्ट इसको छह परसेंट ऊपर ले गया। इसके अलावा इप्का लैब, सन फार्मा पौने दो परसेंट से दो परसेंट चढ़ गए। ग्लैंड फार्मा भी निचले स्तरों से खरीदारी होती हुई नजर आई। बायोकॉन, सिंजीन एक परसेंट से डेढ़ परसेंट उछले हैं और ऑरबिंदो फार्मा एक परसेंट उछला है। चुनिंदा एफएमसीजी कंपनियों में तेजी नजर आ रही थी, जिसको लीड कर रहा था वरुण बेवरेजेस, सवा दो परसेंट ऊपर, कोलगेट दो परसेंट चढ़ा है, मैकडॉवल और गोदरेज कंज्यूमर डेढ़ परसेंट के आसपास उछले हैं, ब्रिटानिया, नेस्ले और डाबर जैसे स्टॉक्स पे खरीदारी थी, यानी कि आज डिफेंसिव मोड में था मार्केट। आईटी स्टॉक्स में कोफोर्ज पौने चार परसेंट उछला, टेक महिंद्रा सवा दो परसेंट उछला, परसिस्टेंट, एचसीएल टेक और एलएनटी टेक्नोलॉजी सर्विसेज जैसे स्टॉक्स में भी तेजी देखने को मिली। और मिड कैप्स में आईटी स्टॉक्स में अच्छा फ्लेवर है, लोअर लेवल पे आते हैं तो एकदम से खरीदारी होती है। रियल्टी स्टॉक्स में आज नंबर आया ब्रिगेड का, सवा चार परसेंट उछला, लोधा पौने चार परसेंट तेज हुआ है, महिंद्रा लाइफ स्पेस, प्रेस्टीज और शोभा जैसे स्टॉक्स आज हरियाली के साथ हुए हैं बंद। मिड कैप्स की मार्केट है, देखो काउंटर स्पेसिफिक मूव्स आ रहे हैं, इंडेक्स चाहे कुछ ना कर रहा हो लेकिन मिड कैप्स तूफानी चाल शो कर रहे हैं। आज जो तेज हुआ उसमें था जिंदल सौ, नतीजों का इंपैक्ट था साढ़े पंद्रह परसेंट ऊपर क्लोज हुआ है। सुजलॉन नतीजों का इंपैक्ट दस परसेंट ऊपर बंद हुआ। टेगा इंडस्ट्रीज नतीजों का इंपैक्ट दस परसेंट चढ़ गया। इंडो काउंट भी दस परसेंट चढ़ गया। यूरेका फोर्ब्स नौ परसेंट से ज्यादा चढ़ा है। क्राफ्ट्समैन जी आर इंफ्रा आठ परसेंट से नौ परसेंट तेज। स्पंदाना स्फूर्ति लगभग आठ परसेंट तेज। अरविंद एस्ट्राजेनिका सात परसेंट साढ़े सात परसेंट रिटर्न डिलीवर कर गए। और मिड कैप स्पेस में कोल्टे पाटिल, गोकुलदास एक्सपोर्ट, मार्क्सन्स इन स्टॉक्स में पांच परसेंट ज्यादा की चाल थी। और जैसे मैंने कहा कि मिड कैप आईटी फ्लेवर में है तो उसमें स्टॉक था फर्स्ट सोर्स सोल्यूशन और केपीआईटी टेक पांच पांच परसेंट चढ़ते हुए नजर आए। मिड कैप में लूजर्स भी हैं और नतीजों का इंपैक्ट झेल रहा था के आर बी एल, जिसमें साढ़े नौ परसेंट का क्रैक पड़ा। डीबी रियल्टी पौने सात परसेंट टूटा है। अदानी टोटल गैस पौने पांच परसेंट टूटा। डिलीवरी ऑन मोबाइल, किटेक्स और अदानी ट्रांसमिशन भी आज दबाव के साथ हुए हैं बंद। अब आगे क्या होगा, देखिए बाजार की चार दिनों की तेजी पर लगा है ब्रेक, ऊपरी स्तरों पर आई है मुनाफा वसूली और अब दिखता है कि कॉल राइटर्स भी हायर स्तर पर एक्टिव हो गए हैं, यानी कि अठारह छह सौ, अठारह सात सौ, अठारह आठ सौ इन स्ट्राइक्स पे कॉल राइटर्स भी हैवी खड़े हैं। नीचे बाजार के पास अभी क्वेश्चन है, अठारह पाँच सौ के लेवल के नीचे गए थे लेकिन एकदम से पुल बैक आ गया क्योंकि वहां पर पुट राइटिंग भी बहुत स्ट्रांग हो रखी है। लेकिन अभी ना बाजार ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर सकता है कि कंसोलिडेशन मोड पे आ जाए। बहुत स्ट्रॉन्ग स्ट्रेच के बाद अब थोड़ा ठहराव जरूरी है। इंडेक्स हैवी पोजीशंस एफआईएस की बहुत तगड़ी पड़ी हुई है, साठ परसेंट से ऊपर इंडेक्स लॉन्ग पोजीशन है। अगर यहाँ पर एफआईएस ने थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग कर ली तो बाजार कांपेगा।
लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है कि मैक्रो डेटा आना है, सबसे बड़ा डेटा तो यूएस में डेट सीलिंग का मुद्दा ही है और उस पर वोटिंग बहुत बड़ा असर डालेगी और उसका एक बहुत बड़ा इंपैक्ट अमेरिकन मार्केट्स पे पड़ेगा और आप देखोगे कि उसका रिफ्लेक्शन एशियन मार्केट्स पे भी आ रहा है। भारत में क्वार्टर फोर जीडीपी आंकड़े जो आए उसका एक बड़ा इंपैक्ट देखने को मिलेगा। इसके अलावा कल मई के ऑटो बिक्री आंकड़े भी आने हैं, तो ऑटो सेक्टर फोकस में रहने वाला है। चार जून को कच्चे तेल पर नजर इस हफ्ते इसलिए रखनी होगी क्योंकि चार जून को ओपेक प्लस मेंबर्स की बैठक है और उस बैठक में सऊदी अरब पक्ष में है कि क्रूड आउटपुट को और बढ़ा दिया जाए ताकि प्राइस को कंट्रोल किया जाए, लेकिन रूस इसके फेवर में नहीं है, तो वहां पर भी वाद विवाद है और देखना होगा कि इस ओपेक प्लस मेंबर्स की बैठक में क्या निकल के आता है। कल से एमएससीआई ग्लोबल इंडेक्स के बदलाव जो हैं वो लागू हो जाएंगे, तो ये मल्टीपल ट्रिगर पॉइंट है मार्केट के पास। लेकिन अभी Nifty 18,575 के लेवल के नीचे की जो क्लोजिंग दिखा गया, इसका मतलब दो दिनों के लोज को वॉयलेट करके क्लोज किया है, तो उतनी टेक्निकली स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग नहीं लग रही है। तो मोटी मोटी बात यह कि 18,600, 18,660 के लेवल को अगर रिकॉन कर नहीं किया, इसके ऊपर नहीं निकले, तो फिर बुल्स की ताकत पड़ेगी फीकी और मंदी करने वाले होंगे हावी। लेकिन अभी बाजार की एक ब्रॉड रेंज 18,400 से लेकर 18,800 की ही आप लेकर चलें और एक रेंज में कामकाज होता हुआ नजर आएगा। लेकिन अगर आपको एग्जैक्टली लेवल्स जानने हैं कि इंट्राडे बेसिस पे Nifty और Nifty बैंक के कौन से लेवल्स हैं इंपॉर्टेंट जिनको देखकर आप ट्रेड सेटअप कर सकते हो, तो आपको उसके लिए लेना होगा biztak का प्रीमियम सब्सक्रिप्शन, जो कि biztak ने यूट्यूब पर लॉन्च कर दिया है। तीन कैटेगरी के प्लान्स हैं, सिल्वर, गोल्ड और प्लैटिनम, जिसकी कॉस्टिंग रखी गई है one fifty nine, two ninety nine और five ninety nine rupees per month respectively. Common feature है कि बाजार शुरू होने से पहले आपको मार्केट ओपनिंग न्यूज़ लेटर मिल जाता है, जिसमें इंटरनेशनल मार्केट्स के इवेंट्स, कौन से स्टॉक्स हैं जिसके ऊपर खबरें आई हैं जो इंपैक्ट डाल सकते हैं, Nifty और Nifty बैंक के इंपॉर्टेंट टेक्निकल लेवल्स जिसको देखकर आप ट्रेड सेटअप कर सकते हो, एफआईएस के इंडेक्स लॉन्ग पोजीशन, Nifty और Nifty बैंक के पुट कॉल रेशियो, ऑप्शंस का पूरा डेटा, ब्रोकिंग हाउसेस के रिपोर्ट से तमाम चीज़ें आपको मिल जाती हैं। और ऐसा ही एक न्यूज़ लेटर बाजार बंद होने के बाद भी आपको दिया जाता है, जो इंट्राडे में क्या कुछ हुआ मार्केट में उसका पूरा रिकैप आपको देता है। साथ ही साथ अगर आप गोल्ड मेंबर हो तो उसमें आपको वीकली न्यूज़ लेटर की भी सुविधा मिलती है, यानी कि अगले हफ्ते की तैयारी कराई जाती है। और साथ ही साथ अगर आप biztak के एंकर्स के साथ और बाजार के एक्सपर्ट्स के साथ इनफॉर्मल डिस्कशन में शामिल होना चाहते हो तो समय समय पर शोज ऑर्गेनाइज किए जाते हैं और बिज चैट के माध्यम से आप यूट्यूब पर भी आ सकते हो। बिज चैट के माध्यम से एंकर्स के साथ और बाजार के एक्सपर्ट्स के साथ इंटरैक्ट कर सकते हो, अपना पक्ष रख सकते हो stock market का। और जो सिल्वर प्लान के फीचर्स हैं वो गोल्ड में भी हैं, प्रायोरिटी भी मिलेगी आपको। कोई भी सवाल आप लाइव चैट शो में अगर पूछते हो तो प्रायोरिटी एक्सेस आपको मिलेगा, आपके सवालों को पहले रेज किया जाएगा। और प्लैटिनम हमारा हाईएस्ट ग्रेड प्लान है, जिसमें क्वार्टरली वेबिनार में आपको जुड़ने का मौका मिलेगा और बाजार के टॉप एक्सपर्ट्स आपको बताएंगे कि कैसे पोर्टफोलियो को बनाया जाता है टेक्निकली और फंडामेंटली कैसे बाजार को अप्रोच किया जाता है। इसके अलावा आपको मिलेगी पोर्टफोलियो डॉक्टर की सुविधा, यानी कि आपके पोर्टफोलियो को एनालाइज करेंगे बाजार के टॉप एक्सपर्ट्स और ब्रोकिंग हाउसेज। और तक का कोई भी इवेंट होता है तो आपको एक्सक्लूसिव लाउंज एक्सेस मिलेगा। तो देर मत कीजिए, ज्वाइन कीजिए biztak के प्रीमियम सब्सक्रिप्शन प्लान और बन जाइए biztak कम्युनिटी का हिस्सा। नमस्कार।